हाय एवरीवन, आज जो हम पेंटिंग पढ़ने जा रहे हैं वो है Krishna on Swing और ये Rajasthani school of miniature painting की एक बहुत ही फेमस और एक डिफरेंट सी पेंटिंग है। सो uh, सो इसकी स्पेशलिटी क्या है ये हम आगे चल के समझेंगे। सबसे पहले हम जैसे टेबल से शुरुआत करते हैं। आर्टिस्ट नेम हुआ Nooruddin, sub school Bikaner, medium water colour on paper, technique tempera, time period seventeen century भी लिखा जा सकता है एंड राजस्थानी पीरियड भी। कर्टसी या कलेक्शन की बात करें तो नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली। अब आते हैं सब्जेक्ट मैटर या थीम पर। तो सब्जेक्ट मैटर की अगर बात करें सो ये पेंटिंग रिलीजियस है, ये तो आपको नेम से ही क्लियर है, Krishna on Swing. सो मतलब ये कृष्ण जी पर पेंटिंग बेस्ड है, बट ये पेंटिंग लिटरेरी भी है। लिटरेरी पेंटिंग मैंने समझाया था, वो पेंटिंग्स होती हैं जो किसी लिटरेचर की इलस्ट्रेशन हो। सो ये पेंटिंग भी एक फेमस लिटरेचर केशव दास की रसिक प्रिया पोइट्री पर बेस्ड है। सो इसलिए ये पेंटिंग रिलीजियस होने के साथ साथ लिटरेरी पेंटिंग भी है। इसमें भी एक कृष्ण लीला की डिपिक्शन है। अब हम आते हैं डिस्क्रिप्शन की तरफ। सो डिस्क्रिप्शन अगर हम इस कॉम्पोजिशन को समझें तो पेंटिंग को अगर आप ध्यान से देखें तो ये एक पेंटिंग नरेटिव की तरह है जिसको आसानी से समझा जा सकता है। अब आप समझने के लिए देखें, ध्यान से अगर देखें तो या तो टॉप टू बॉटम समझना चाहें या फिर इंडोर टू आउटडोर, क्योंकि अपर पार्ट इसका इंडोर है, लोअर पार्ट इसका आउटडोर है। सो ध्यान से देखें ये पेंटिंग दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, बट ऐसी कोई क्या हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है आपको कि बीच में से डिवाइड कर देगी और वो इंडोर सीन हो गया या आउटडोर सीन हो गया? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। और यही मास्टरी है इस पेंटिंग की, इस पेंटिंग के आर्टिस्ट की, कि इसने ओवरऑल एक ही कॉम्पोजिशन में इस सीन को कंपोज किया है और बड़ी ही खूबसूरती के साथ ट्रीज़ की हेल्प से, पीछे जो एक छोटा सा टीला ये माउंट दिखाया गया है उसकी हेल्प से इस कॉम्पोजिशन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। अपर पार्ट, श्री कृष्ण को यहाँ एक वेल डेकोरेटेड हेक्सागोनल झूले पर बैठे और उन्हीं के ऑपोजिट बालकनी में श्री राधा जी को रेड कारपेट पर बैठे दिखाया है। दोनों को एक दूसरे की तरफ देखते हुए दिखाया गया है। कृष्ण जी यहाँ पर लाल धोती, वाइट गार्लैंड, मोर मुकुट पहने हैं, जबकि दूसरी तरफ राधा जी रेड कारपेट पर पिलो की सपोर्ट लेते हुए बैठी दिखाई गई हैं। इन्होंने ट्रेडिशनल घाघरा चोली पहनी है और ट्रांसपेरेंट गोल्डन दुपट्टा। अब पीछे जो आर्किटेक्चर है उसमें मुगल इफेक्ट की झलक है। अब आते हैं हम लोअर पार्ट की तरफ, तो इसमें भी श्री कृष्ण और राधा जी को ही दो अलग अलग पेड़ों के नीचे अलग अलग कारपेट में पिलो के सपोर्ट लेके बैठे हुए दिखाया है। श्री कृष्ण को यहाँ भी ब्लू कॉम्प्लेक्शन में मोर मुकुट पहने, वाइट गार्लैंड पहने दिखाया है, पर यहाँ उनकी धोती का कलर चेंज कर दिया गया है। यहाँ अगर आप ध्यान से देखें तो येलो कलर की धोती पहने दिखाया है, जबकि राधा जी को सेम येलो घाघरा चोली पहने दिखाया गया है। अब नीचे पार्ट में नीचे एक राधा और कृष्ण के बीच में एक सखी को खड़े दिखाया है जो कि कृष्ण जी की तरफ फेस करते हुए दिखाई गई है। इसको स्ट्राइप्ड घाघरा चोली जो कि येलो और पर्पल कलर का कॉम्बिनेशन में है वो पहने दिखाया है।
ये सखी राधा जी का या तो मैसेज दे रही है कृष्ण जी को, या फिर जिस तरह से उनको राधा जी को मनाने का आग्रह करती हुई दिखाई गई है। और इसके अलावा अगर हम फोरग्राउंड और बैकग्राउंड की बात करें तो फोरग्राउंड येलोइश ग्रीनिश कलर में दिखाया गया है। पीछे ट्रीज़ और माउंट की हेल्प से बहुत ही खूबसूरती से इस सीन को, जैसे मैंने पहले भी आपको एक्सप्लेन करा, डिवाइड किया गया है। और इसको दो बारी मैं इसलिए एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस पेंटिंग का। और पेड़ों के जो पत्ते हैं वो आप देख रहे हैं कि रेपिटेटिव पैटर्न में दिखाए गए हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो ब्राइट एलिगेंट कलर्स यूज़ हुए हैं, प्रोफाइल फेसेस हैं, ओवरऑल कॉम्पोजिशन बहुत ही डिफरेंट और खूबसूरत है। और इसमें एक सोलफुल कनेक्शन दिखाया गया है कृष्ण और राधा के बीच में, चाहे हम अपर पार्ट की बात करें या लोअर पार्ट की बात करें। सो ये है इस पेंटिंग का डिस्क्रिप्शन। अब आए ह्यूमन लाइफ वैल्यू पे। ह्यूमन लाइफ वैल्यू के मैं एक दो कीवर्ड्स आपको दे देती हूँ। अगर ऐसा कुछ बाय चांस क्वेश्चन आता है तो आप इन पॉइंट्स को इलेबोरेट करके जा सकते हो। सो फर्स्ट हम लिख सकते हैं जेन्युइन लव के ऊपर, फिर हम डेडिकेशन एंड डिवोशन पर भी इस पेंटिंग के बारे में लिखा जा सकता है। So this is all about the Krishna on swing. Thank you.